हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका Subhash study centre YouTube channel पर। यह वीडियो कक्षा 10 के छात्रों के लिए मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं आपसे सामाजिक विज्ञान का अगला चैप्टर, जिसका नाम है भूमंडलीकृत विश्व का बनना। और इस चैप्टर के अति लघुत्तरीय प्रश्न, सभी प्रश्नों को मैं इस वीडियो में कराऊंगा और ये भी बताऊंगा कि 2021 बोर्ड परीक्षा के लिए कौन-कौन से प्रश्न मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला को। पहला प्रश्न है, नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक प्रणाली से क्या तात्पर्य है? और यह प्रश्न महत्वपूर्ण है 2021 बोर्ड परीक्षा के लिए। इसका उत्तर हो जाएगा, इसका तात्पर्य एक ऐसी व्यवस्था से था जो नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक प्रणाली थी। इसका तात्पर्य एक ऐसी व्यवस्था से था जिसमें विकासशील देश अपने संसाधनों पर सही मायनों में नियंत्रण कर सके, जिसमें उन्हें विकास के लिए अधिक सहायता मिले और कच्चे माल के सही दाम मिले और अपने तैयार मालों को विकसित देशों के बाजारों में बेचने के लिए बेहतर पहुंच मिल सके। और इसी को क्या कहते थे कि नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक प्रणाली का यही अर्थ था। अगला प्रश्न है और मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, स्थिर विनिमय दर प्रणाली से क्या तात्पर्य है? और उत्तर हो जाएगा कि जब विनिमय दर स्थिर होती है और उनमें आने वाले उतार चढ़ावों को नियंत्रित करने के लिए सरकारों को हस्तक्षेप करना पड़ता है, तो ऐसी विनिमय दर को स्थिर विनिमय दर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्थिर विनिमय दर कहा जाता है। अगला प्रश्न है, आयात शुल्क से क्या तात्पर्य है? आयात शुल्क से तात्पर्य क्या है? इसका उत्तर आप कैसे लिखेंगे कि किसी दूसरे देश से आने वाली चीज़ों पर वसूल किया जाने वाला शुल्क क्या कहलाता है? आयात शुल्क कहलाता है। जैसे कि यह कर या शुल्क उस जगह लिया जाता है जिस जगह से वह चीज़ देश में प्रवेश करती है, यानी सीमा पर, बंदरगाह पर या हवाई अड्डे पर। जब कोई वस्तु विदेश से हमारे भारत देश में आयात की जाती है तो जहाँ पर यह प्रवेश करती है, जैसे बंदरगाह है या हवाई अड्डा है या फिर सीमा पर है, तो वहीं पर ये आयात शुल्क लिया जाता है। अगला मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण से क्या तात्पर्य है? और भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण से तात्पर्य क्या है? इसका उत्तर आप कैसे लिखेंगे?
एक देश की अर्थव्यवस्था को दूसरे देश की अर्थव्यवस्था से तथा संपूर्ण विश्व के विभिन्न देशों की अर्थव्यवस्था का एक दूसरे से विभिन्न क्षेत्रों के माध्यम से जुड़ा होना ही भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण कहलाता है। कहने का अर्थ है कि एक देश की अर्थव्यवस्था को दूसरे देश की अर्थव्यवस्था से या संपूर्ण विश्व के जितने भी विभिन्न देश हैं, उन देशों की अर्थव्यवस्था को एक दूसरे से जोड़े रखना या जुड़ा होना ही क्या कहलाता है? भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण कहलाता है। यह प्रश्न महत्वपूर्ण है 2021 बोर्ड परीक्षा के लिए। अगला प्रश्न है, रेशम मार्ग क्यों महत्वपूर्ण था? इसका उत्तर क्या हो जाएगा कि रेशम मार्ग एक ऐसा मार्ग था जो एशिया के विशाल भागों को परस्पर जोड़ने के साथ ही यूरोप तथा उत्तरी अफ्रीका से जा मिलता था और यह मार्ग ईसा पूर्व में ही अस्तित्व में आ चुका था और लगभग पंद्रहवीं शताब्दी तक अस्तित्व में था। इस मार्ग से अधिकांशतः रेशम का व्यापार होता था, इसलिए इसे क्या कहा जाता था? रेशम मार्ग कहा जाता था। इस मार्ग से अधिकांश रेशम का व्यापार होने के कारण इस मार्ग को क्या कहा जाने लगा? रेशम मार्ग कहा जाने लगा। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, व्यापार अधिशेष की परिभाषा दीजिए। भारत के साथ ब्रिटेन को व्यापार अधिशेष कैसे प्राप्त होता था? तो इसका उत्तर आप कैसे लिखेंगे? व्यापार अधिशेष के अंतर्गत निर्यात की कीमत आयात से अधिक होती है। निर्यात की कीमत आयात से क्या होती है? अधिक होती है। ब्रिटेन में भारत से खनिज संपदा और खाद्यान्न भेजा जाता था और उसके बदले में ब्रिटेन के उद्योगों में तैयार माल भारत में आयात होता था। उसकी बाजार कीमत बेचे गए माल से कहीं ज़्यादा होती थी। अगला प्रश्न है, 19वीं सदी के आखिरी दशकों में यूरोपीय राष्ट्रों द्वारा उपनिवेश कायम करने के क्या प्रभाव पड़े? उत्तर क्या हो जाएगा कि 19वीं सदी के आखिरी दशकों में यूरोपीय राष्ट्रों द्वारा उपनिवेश कायम करने पर निम्नलिखित प्रभाव पड़े। सबसे पहला प्रभाव क्या पड़ा? एशिया और अफ्रीका महाद्वीप में कष्टदायक आर्थिक, सामाजिक और पारिस्थितिकीय परिवर्तन आए। दूसरा प्रभाव पड़ा कि साम्राज्यवादी देशों ने अफ्रीका देशों को आपस में एक मेज पर बैठकर बांट लिया था और अगला प्रश्न है इस चैप्टर का, अफ्रीका में आने के लिए यूरोपियों के लिए प्रमुख आकर्षण के कारण क्या थे? उत्तर क्या हो जाएगा कि यूरोपीय देश खनिज संसाधनों के लिए अफ्रीका की ओर आकर्षित हुए तथा अफ्रीका के विशाल भू क्षेत्रों और बाजार पर यूरोपीय देशों की नज़र थी। अगला प्रश्न है, 19वीं शताब्दी में हजारों लोग यूरोप से अमेरिका क्यों जाने लगे थे? इसका उत्तर क्या हो जाएगा कि यूरोप में गरीबी की भरमार, भूखमरी, बीमारियां, धार्मिक टकराव व धार्मिक असंतुष्टों को कठोर दंड देने के कारण, अमेरिका में संसाधनों की बहुलता के कारण तथा अमेरिका में खेती योग्य भूमि ज़्यादा थी और जनसंख्या कम थी, इसी कारण से। अगला प्रश्न है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जब हम कहते हैं कि 16वीं सदी में दुनिया सिकुड़ने लगी थी तो इसका क्या मतलब है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ दुनिया के सिकुड़ने का मतलब है विश्व के विभिन्न महाद्वीपों के व्यक्तियों के मध्य पारस्परिक संबंधों में वृद्धि होना। तो इस तरह से आप इन प्रश्नों के उत्तर लिख लेंगे और याद भी कर लेंगे 2021 यूपी बोर्ड परीक्षा के लिए। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके पहले के वीडियो के मैंने लिंक दे रखे हैं, आप वहां पर क्लिक करके देख सकते हैं। अपनी मेहनत और लगन के साथ पढ़ाई कीजिए, अपना और अपने परिवार व माता-पिता का विशेष ध्यान दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।